जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार यूट्यूब चैनल Sampurna Taiyari। दोस्तों आज हम लोग देखने वाले हैं जो group d का प्रीवियस ईयर का पार्ट है, पार्ट 15 हम लोग आज देखने वाले हैं और रोज़ एक सेट होता है, आप लोगों को पता है। दोस्तों अगर आपने हमारे पिछले वाले जो वीडियो है जो कि 1 से लेकर 14 तक जो कि पार्ट है उसको अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसका एक अलग से मैंने प्लेलिस्ट बना दिया है, वहां से जाकर आप लोग देख लीजिएगा और काफ़ी शानदार प्लेलिस्ट उसमें सारे वीडियो पड़े हुए हैं, वहां से जाकर आप लोग देख लीजिएगा। दोस्तों अगर बात करें कि आज के जो क्वेश्चंस हैं, आज के जो क्वेश्चन है 9/11/2014 का पेपर में जो आया हुआ क्वेश्चन है, जो एग्जाम में आया था सेम वही पेपर है दोस्तों, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि प्रीवियस ईयर का जो भी पेपर होता है आप लोगों को पता है कि प्रीवियस ईयर का पेपर अगर आप लोग एनालिसिस कर ले रहे हैं, अगर प्रीवियस ईयर का सारा पेपर आप लोग देख ले रहे हैं तो उससे पता चल जाता है कि एग्ज़ाम का लेवल क्या होने वाला है, यानी कि एग्ज़ाम का लेवल क्या होता है। तो दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं और आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, बहुत ही छोटा सा रिक्वेस्ट है जो आप लोगों के लिए कुछ भी नहीं है। इसमें मुझे 1 के लाइक और 1 के व्यू चाहिए। वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों में, और रिक्वेस्ट ये है आप लोगों से कि वीडियो को जितना हो सके लास्ट तक देखिएगा। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि अगर वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो आप लोगों को बहुत फ़ायदा मिलने वाला है। आज हम लोग बहुत ही अच्छे अच्छे, अ, क्वेश्चंस करने वाले हैं और बहुत ही शानदार ट्रिक के साथ भी इसमें हम लोग क्वेश्चन करने वाले हैं। ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि विद इन सेकेंड, एक सेकेंड में और चुटकियों में इस क्वेश्चंस को हल कर देंगे हम लोग। तो दोस्तों मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं अपना फर्स्ट नंबर क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाली संख्या ज्ञात करना है। प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाली संख्या ज्ञात कीजिए, यानी कि ये क्वेश्चन दिया हुआ है, यहाँ पे व्हाट की जगह पे क्या आएगा पूछ रहा है कि व्हाट की जगह पर क्या आएगा। Nine seven zero seven point six seven is equal to दो सौ तीन पॉइंट जीरो जीरो सेवन दिया हुआ है और यहाँ पे प्रश्न चिन्ह के जगह पर क्या आएगा ये पूछ रहा है। दोस्तों इसे शानदार ट्रिक से करने वाले हैं हम लोग और ट्रिक का नाम है सिंगल डिजिट मेथड। अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप लोग हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारे वीडियो आएंगे लेटेस्ट जो कि ट्रिक के साथ होंगे या जो भी वीडियो होंगे वो उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो बात कर रहे थे ट्रिक का नाम सिंगल डिजिट मेथड है, जिनको पता है वो थोड़ा सा देख के ध्यान दे इसको और ध्यान दे के रिवाइज रिवीजन भी कर सकते हैं इसको, और जिनको नहीं पता है वो ध्यान से देखिएगा। सिंगल डिजिट मेथड इसको बोला जाता है दोस्तों। सिंगल डिजिट मेथड कहने का मतलब ये है कि कोई भी संख्या है, जैसे मान लीजिए कि मैं एक संख्या ले रहा हूँ 52, तो 52 जो संख्या है वो क्या है, दो डिजिट का संख्या है, यानी कि डबल डिजिट है। तो इसको सिंगल डिजिट बनाने के लिए कुछ नहीं करना होता है, बस इसको सिंपल हम लोग जोड़ देते हैं, यानी कि फाइव टू कितना सेवन, सेवन एक सिंगल डिजिट संख्या है। उसी तरह से अगर मान लीजिए कि मैं ले ले रहा हूँ nine one two, nine one two अगर ले रहा हूँ तो दोस्तों देखिए क्या होता है यहाँ पे, यहाँ पे होता है नौ, नौ और एक कितना दस, और दस दो बारह, यानी कि बारह एक प्लस दो is equal to three एक सिंगल डिजिट संख्या है। और दोस्तों ध्यान देने के लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात जो कि इधर ध्यान दीजिए, काफ़ी इम्पोर्टेंट बात ये है कि अगर इसको स्टार मार्क लिख के, स्टार मार्क करके लिख लीजिए कि अगर इसमें अगर पॉइंट आप लोगों को कहीं पर दिखता है, परसेंटेज कहीं पर दिखता है, या फिर अपॉन कहीं परसेंटेज आप लोगों को कहीं पर दिखता है, तो आप लोगों को इसे कंसीडर नहीं करना है। पॉइंट दिखे, परसेंटेज दिखे या तो उसको हम लोग कंसीडर नहीं करेंगे। दूसरा नंबर नोट डाल के ये लिख लीजिए कि अगर सिंगल डिजिट मेथड में अगर नाइन आता है तो नाइन को कंसीडर नहीं किया जाता, नाइन को निगलेक्ट कर दिया जाता है। अब दोस्तों आप लोग बोलेंगे कि नाइन को निगलेक्ट क्यों किया जाता है, तो यहाँ पर देखिए नाइन वन टू को हम लोग सिंगल डिजिट में जब कन्वर्ट किए तो यहाँ पे कितना आया, नाइन वन टू को सिंगल डिजिट में कन्वर्ट करने पे थ्री आया। और दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग सिंपल इसको आसान भाषा में और आसान बनाने के लिए इसको बोलें तो नाइन को अगर निगलेक्ट कर दे रहे हैं तो कितना बचा, वन और टू यानी कि थ्री, फिर भी थ्री आ रहा है। और अगर ऐसे भी कर रहे हैं तो फिर भी थ्री आ रहा है। तो नाइन को जोड़कर अपना समय बर्बाद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन पे, क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ और क्वेश्चन आप लोग नोट कर लीजिएगा। Nine seven zero seven point six seven है, बराबर है क्या, दो सौ तीन पॉइंट जीरो जीरो सेवन है। ठीक है दोस्तों, इसको हम लोग सिंगल डिजिट मेथड में बनाते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख रहे हैं कि नाइन है, यहाँ पे क्या है नाइन है, तो नाइन को हम लोग निगलेक्ट कर देंगे, नाइन को कंसीडर नहीं करेंगे। उसके बाद में आता है सेवन सेवन प्लस कर देंगे कितना, सात सात चौदह, चौदह और छः बीस, बीस सात कितना हो गया, बीस सात सत्ताईस हो गया। यानी कि सत्ताईस तो अभी तो दो दो डिजिट है, इसको भी हम लोग सिंगल डिजिट में करते हैं। दो plus seven is equal to कितना, दो plus seven is equal to nine हो गया। यानी कि ये जो है नाइन आ रहा है, यहाँ पे नाइन के हम लोग निगलेक्ट कर देंगे, यानी इसके जगह पर क्या आएगा, जीरो आएगा, कुछ भी नहीं आएगा। उसके बाद में दोस्तों सॉल्व करते हैं, जो बराबर में है ये वाला जो है 203, इसको सॉल्व करते हैं। सात दो नौ, ये तो नौ है तो इसको भी हम लोग निगलेक्ट कर देंगे, नौ हमेशा निगलेक्ट हो जाएगा। बचा कितना, तीन बचा, यानी कि what minus zero is equal to कितना, तीन बचा। What minus zero is equal to three. उसके बाद में दोस्तों जब यहाँ पे जीरो को इधर ले जाते हैं तो थ्री प्लस जीरो यानी कि what what is equal to कितना, what is equal to three. यानी कि जो हमारा ऑप्शन है, ऑप्शन को अगर हम लोग सिंगल डिजिट में बनाएंगे तो वहाँ पे थ्री आना चाहिए। देखते हैं कौन सा ऑप्शन है जो कि मैच कर रहा है। चलिए देखते हैं अपना ऑप्शन, जो कि ऑप्शन दिया हुआ है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं। ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि ऑप्शन को हम लोग सिंगल डिजिट बनाने पे कौन से ऑप्शन में तीन आ रहा है। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे फर्स्ट नंबर ऑप्शन पे चलते हैं। पहले नाइन दिया हुआ है तो नाइन तो निगलेक्ट कर देंगे। उसके बाद में आठ और सात कितना होता है, आठ सात, आठ सात कितना होता है, पंद्रह होता है। और पंद्रह सात कितना होता है, पंद्रह सात होता है बाईस। यानी कि ये बाईस जो है दो डिजिट संख्या है, इसको सिंगल डिजिट बनाने के लिए दो और प्लस दो यानी कि चार सिंगल डिजिट होगा। लेकिन हम लोगों को कितना चाहिए, हम लोग को चाहिए तीन चाहिए। तो ये वाला जो फर्स्ट नंबर ऑप्शन है रॉन्ग हो गया। सेकंड नंबर ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं। नाइन और नाइन दो बार दिया हुआ है, इसको निगलेक्ट करते हैं। उसके बाद में जोड़ते हैं छः और एक सात, सात सात चौदह और चौदह सात कितना, चौदह सात इक्कीस। यानी कि जो इक्कीस है, इक्कीस क्या है दोस्तों, दो डिजिट है, इसको सिंगल डिजिट बनाते हैं तो थ्री आ रहा है, यानी कि ये जो है इसको फॉलो कर रहा है। सेकंड नंबर जो ऑप्शन है फॉलो कर रहा है, लेकिन बाकी अभी दो ऑप्शन बचे हुए हैं, उसको भी देख लेते हैं। यहाँ पे आ जाता है नाइन, इसको निगलेक्ट करते हैं। एट एट कितना, एट एट सोलह और सोलह और सेवन कितना होता है, सोलह और सेवन होता है सोलह और छः बाईस, एक तेईस होता है दोस्तों। तो इसको हम लोग जब सिंगल डिजिट बनाएंगे तो कितना होगा, फाइव होगा। आशा करता हूँ आप लोगों को समझ में आ रहा होगा और काफ़ी अच्छी तरीके से बेहतरीन तरीकों को बेहतरीन तरीकों से चीज़ों को सीख रहे होंगे। तो दोस्तों यहाँ पे फाइव आ जाता है, यानी कि थर्ड नंबर ऑप्शन भी रॉन्ग है। और फोर्थ नंबर ऑप्शन की अगर बात करें तो आठ और एक कितना, नौ, नौ यानी कि निगलेक्ट, और आठ सात सोलह और सोलह सात कितना, बाईस, यानी कि इसको बनाते हैं तो चार आता है, यानी कि ये भी निगलेक्ट। मतलब ये है कि जो सेकंड नंबर ऑप्शन है वो क्वेश्चन को फॉलो कर रहा है, यानी three is equal to three, three is equal to three, तो थ्री जो है सेकेंड नंबर ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सेकंड नंबर जो क्वेश्चन है, सेकंड नंबर क्वेश्चन बोल रहा है एक धर्मनिरपेक्ष राज्य वह है। डैश में दिया है एक धर्मनिरपेक्ष राज्य बताना है कि धर्मनिरपेक्ष राज्य किसे बोलते हैं। ऑप्शन नंबर वन है जिसका स्वयं का कोई धर्म नहीं है। ऑप्शन नंबर सेकंड है जिसके नागरिकों की धार्मिक भावनाएं हैं। ऑप्शन नंबर थर्ड है जो धर्म के विरुद्ध है, और ऑप्शन नंबर फोर जो धर्महीन है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा फर्स्ट नंबर ऑप्शन जो है जिसका स्वयं का कोई धर्म नहीं है वो धर्मनिरपेक्ष राज्य होता है। और आप लोगों को पता है कि हमारे संविधान में भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य बनाया गया है। भारत क्या है? एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है। और धर्मनिरपेक्ष कहने का मतलब कोई ये नहीं होना चाहिए भारत में कि आप हिंदू हैं तो आप मुस्लिम हैं, धर्म के नाम पर कोई भी लड़ाई नहीं होना चाहिए। और हमारे जो संविधान है, संविधान में एक बहुत ही बढ़िया बात बोली गई है दोस्तों। संविधान में ये बोला गया है कि जो हमारा धर्मनिरपेक्षता है उसके अनुसार जो राज्य का संचालन होता है उसमें धर्म का कोई हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए, धर्म उसमें कोई हस्तक्षेप नहीं करेगा। और सभी धर्म के लोग जो कानून बनाया गया है हमारे देश में, जो संविधान है या जो सरकारी नीति है, सबके लिए एक समान है। सबके लिए क्या है? एक समान है और सब लोग इस नियम को पालन करेंगे। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, थर्ड नंबर क्वेश्चन। यदि एक साइकिल, यदि एक व्यक्ति साइकिल से डेढ़ सौ मीटर की दूरी 25 सेकंड में तय करता है, एक व्यक्ति है जो कि साइकिल से जो डेढ़ सौ मीटर की दूरी है समय लेता है 25 सेकेंड, 25 सेकंड में तय करता है और आप लोगों को बताना है स्पीड, तो उसकी गति किलोमीटर पर आवर में स्पीड बतानी है, यानी कि ऑप्शन जो दिया हुआ है किलोमीटर पर आवर में ऑप्शन दिया हुआ है। तो चलिए देखते हैं, इसको सॉल्व करते हैं काफ़ी शानदार तरीके से, विद इन सेकेंड में इसको सॉल्व करेंगे हम लोग और काफ़ी अच्छे से इसको देखते हैं। काफ़ी इजी क्वेश्चन है, आप लोग तो ऐसे ही अभी तक तो आप लोग सॉल्व करके इसका आंसर ला भी दिए होंगे। तो चलिए देखते हैं, ध्यान से देखिएगा दोस्तों। यहाँ पे क्या है कि स्पीड दिया हुआ है, कितना स्पीड दिया हुआ है, स्पीड निकालना है और डिस्टेंस दिया हुआ है डेढ़ सौ मीटर डिस्टेंस दिया हुआ है। और बात करें अगर टाइम की तो टाइम दिया हुआ है पच्चीस सेकेंड, टाइम कितना दिया हुआ है पच्चीस सेकेंड। तो आप लोगों को पता है कि जो स्पीड होता है यानी कि जो चाल होता है क्या होता है, दूरी अपॉन समय, यानी कि डिस्टेंस अपॉन टाइम चाल होता है। तो यहाँ पे जब इसको हम लोग करेंगे तो डेढ़ सौ अपॉन कितना, डेढ़ सौ अपॉन पच्चीस हो जाएगा। इसको कर देते हैं काटा पीटी, पच्चीस से काट देते हैं इसको कितना, छः मीटर पर सेकेंड, छः मीटर पर सेकेंड हमारा स्पीड आ गया। लेकिन जो स्पीड है वो ऑप्शन में दिया हुआ है किलोमीटर पर सेकेंड में। तो आप लोगों को पता है कि अगर हम लोग को मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर पर सेकेंड में ले जाना है, किसी चीज़ को अगर नहीं पता है तो ध्यान दीजिएगा, एक बार फिर से बता दे रहा हूँ कि अगर इसको नोट कर लीजिएगा। पहली बात तो ये कि अगर कोई भी चीज़ को किलोमीटर पर से किलोमीटर पर आवर से अगर हम लोग मीटर पर सेकेंड की तरफ जाते हैं, मीटर पर सेकेंड की तरफ जाते हैं तो फाइव अपॉन एटीन से स्पीड में गुणा किया जाता है। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, चाल में फाइव अपॉन अठारह से गुणा किया जाता है। और दूसरी बात यह है कि अगर अगर हम लोग मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर पर आवर की ओर जाते हैं, मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर पर आवर की ओर जाते हैं तो क्या किया जाता है, अट्ठारह बटा पाँच से किसमें गुणा किया जाता है, चाल में। ध्यान रखिएगा, हमेशा चाल में ही गुणा किया जाता है। यहाँ पे दोस्तों था कि छः मीटर पर सेकेंड आया था, छः मीटर पर सेकेंड को हम लोग क्या करेंगे, अट्ठारह अपॉन पाँच से गुणा कर देंगे, यानी कि अठारह छः का कितना, एक सौ आठ अपॉन कितना हो जाएगा, फाइव। एक सौ आठ अपॉन फाइव को जब हम लोग काट देते हैं इसको, पाँच दूनी दस और पाँच एकम पाँच, पाँच छः का तीस, यानी कि इक्कीस पॉइंट छः किलोमीटर पर आवर। देखते हैं ऑप्शन में इक्कीस पॉइंट छः किलोमीटर पर आवर कौन सा सही हो गया। ऑप्शन नंबर दोस्तों यहाँ पे थर्ड दिया हुआ है इक्कीस किलोमीटर पर आवर, जो कि राइट हो जाएगा। चलिए देखते हैं fourth number question. Next question आ जाता है फोर्थ नंबर क्वेश्चन, ये बोल रहा है कि भारतीय सेना का तोपखाना प्रशिक्षण केंद्र कहाँ स्थित है। जो भारतीय सेना है तोपखाना प्रशिक्षण केंद्र, जहाँ पे तोपों को तोपों को चलाने के लिए प्रयास किया जाता है, प्रशिक्षण केंद्र है वहाँ पे, कहाँ पे है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा देवलाली। देवलाली जो फोर्थ नंबर ऑप्शन है राइट हो जाएगा। और भारतीय जो सेना है आ, ये कहाँ पर है देवलाली? तो देवलाली की अगर बात करें तो महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र में एक जगह है, आप लोगों को पता है, नासिक। कौन सा जगह है महाराष्ट्र में? नासिक एक जगह है, वहाँ पर स्थित है देवलाली। और अगर बात करें इसके बारे में तो ये जो है वह ब्रिटिश यानी कि अंग्रेज़ों द्वारा बनाया गया था और अंग्रेज़ों द्वारा शिविर के रूप में बनाया गया था, सैन्य शिविर जहाँ पे रहते थे। और भारतीय वायुसेना का जो आपूर्ति केंद्र शाखा है, आपूर्ति केंद्र शाखा जो है भारतीय वायुसेना का, वो भी देव देवलाली में ही स्थित है। तो कितनी बातें हम लोगों ने सीखी, एक, दो और तीन। पहली बात तो ये आ जाता है कि कहाँ पर स्थित है, तो देवलाली में स्थित है। और दूसरी बात यह है कि कहाँ पर देवलाली है, महाराष्ट्र में स्थित है। और थर्ड नंबर बात हम लोगों ने ये सीखी कि जो भारतीय वायु सेना जो है, वायुसेना का आपूर्ति केंद्र भी देवलाली में ही स्थित है। देखते हैं next question, five number question. Five number question दोस्तों, सीपीयू के अंदर क्या होता है?
फाइव नंबर क्वेश्चन है, सीपीयू के अंदर क्या होता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सीपीयू के अंदर क्या होता है? कार्ड रीडर तथा एक प्रिंटिंग डिवाइस, एनालिटिक इंजन तथा control unit, arithmetic logical unit तथा एक कार्ड रीडर और कंट्रोल यूनिट तथा अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो है फोर्थ नंबर ऑप्शन हो जाएगा, कंट्रोल यूनिट तथा अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट। अब ये सब क्या होता है दोस्तों कि कंप्यूटर का एक पार्ट होता है। सबसे पहले बात करते हैं सीपीयू का। सीपीयू का जिसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसर यूनिट। क्या होता है? सेंट्रल प्रोसेसर यूनिट इसका फुल फॉर्म होता है, नोट कर लीजिएगा, सेंट्रल प्रोसेसर यूनिट। और जो सीपीयू होता है इसे कंप्यूटर का दिमाग कहा जाता है। सीपीयू को क्या कहते हैं? कंप्यूटर का दिमाग कहा जाता है, यानी कि कंप्यूटर सीपीयू के बिना नहीं चल सकता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, सीपीयू क्वेश्चन में भी पूछ सकता है। और अगर बात करें यहाँ पे आया है एएलयू यानी कि अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट जो है वो उसका फुल फॉर्म होता है किसका? एएलयू का फुल फॉर्म होता है। क्वेश्चन में कभी पूछ देगा कि एएलयू का फुल फॉर्म क्या होता है, तो अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट होता है। दोस्तों चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला question six number question, six number question है, आठ हज़ार रुपया लागत वाली एक वस्तु का अंकित मूल्य ग्यारह हज़ार दो सौ है। यदि एक्स परसेंट की छूट देने पर बारह परसेंट का लाभ मिलता है तो एक्स का मान ज्ञात करना है। बोल रहा है कि सीपी कितना है? सीपी है आठ हज़ार रुपया। सीपी आठ हज़ार रुपया दे रखा है और एमपी यानी कि मार्क प्राइस कितना है? सीपी दोस्तों होता है क्रय मूल्य को बोलते हैं और मार्क प्राइस अंकित मूल्य को बोला जाता है, ध्यान रखिएगा। ग्यारह हज़ार दो सौ अंकित प्राइस है यहाँ पे ग्यारह हज़ार दो सौ। और बोल रहा है दोस्तों कि एक परसेंट की छूट देने पर बारह परसेंट का लाभ हो रहा है। क्वेश्चन में बोला है एक परसेंट की छूट दिया जा रहा है तो बारह परसेंट का लाभ हो रहा है। तो छूट किस पे दिया जाता है? छूट हमेशा, डिस्काउंट हमेशा मार्क प्राइस पे दिया जाता है। ध्यान रखिएगा कि डिस्काउंट किस पर दिया जाता है, तो डिस्काउंट हमेशा मार्क प्राइस पर दिया जाता है। और अगर बात करें हम लोग लाभ की या हानि की, तो लाभ या हानि हमेशा लागत मूल्य पर होती है, हमेशा कॉस्ट प्राइस पर होती है। चलिए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं देखिए, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे दोस्तों क्या बोला गया है कि जब भी ऐसा क्वेश्चन आए, आप लोगों को क्वेश्चन में जब भी ऐसा देखने को मिले कि एक्स परसेंट छूट देने पर वाई परसेंट का लाभ हो रहा है या एक्स परसेंट का छूट देने पर वाई परसेंट का हानि हो रहा है, तो इसमें हम लोगों का सिंपल एक तप, तरीका होता है कि एमपी रेशियो सीपी निकालने का सिंपल तरीका होता है 100 माइनस वाई परसेंट कर देते हैं, या अगर प्रॉफिट हो रहा है तो प्लस कर देंगे और लॉस हो रहा है तो माइनस कर देंगे। और सीपी दोस्तों कितना हो रहा है, सीपी जितना हम लोग छूट देते हैं यहाँ पे उल्टा, तो 100 माइनस एक्स परसेंट यहाँ पे हो जाएगा। तो देखते हैं कैसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पे दिया दे रखा है एमपी और सीपी का रेशियो बोला गया है कि एमपी और सीपी का रेशियो एक्स परसेंट की छूट दे रहा है तो 12 परसेंट का लाभ मिल रहा है। 12 परसेंट का लाभ का मतलब 100 प्लस 12 यानी कि 12 परसेंट का लाभ मिल रहा है। और यहाँ पे रेशियो है और सीपी जो है 100 माइनस एक्स परसेंट छूट मिल रहा है। दोस्तों जोड़ देते हैं इसको, ये हो जाएगा 112 हो जाएगा और ये कितना होगा, ये होगा 100 माइनस एक्स। यहाँ पे हम लोग जानते हैं क्वेश्चन में दे रखा है कि जो अंकित मूल्य है बारह ग्यारह हज़ार कितना है, ग्यारह हज़ार दो सौ है। तो दोस्तों हमारा क्या हो गया कि जो एमपी है, एमपी कितना आ गया 112 आ गया, और जो सीपी है, एमपी और सीपी का रेशियो एक हज़ार सौ माइनस एक्स जो है सीपी आ गया। लेकिन यहाँ पे जो अंकित मूल्य है, अंकित मूल्य कितना बोला गया है, अंकित मूल्य बोला गया है ग्यारह हज़ार ग्यारह हज़ार दो सौ अंकित मूल्य क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो ग्यारह हज़ार दो सौ अंकित मूल्य है और सीपी कितना है, हंड्रेड माइनस एक्स परसेंटेज में अगर बात करें तो परसेंटेज के लिए नीचे सौ लगा देंगे। और जो सीपी हमारा आया, सीपी हमारा कितना आया एट, जो क्रय मूल्य आया वस्तु को बेच कितने में रहे हैं, आठ हज़ार नौ सौ साठ में वस्तु को बेच रहे हैं। इसको सॉल्व कर देते हैं। सॉल्व करने के बाद में यहाँ पे देखिए इसको सॉल्व करते हैं तो क्या होता है, एक जीरो से एक जीरो ये काट देंगे, एक जीरो से एक जीरो ये काट देंगे और एक्स इज इक्वल टू सौ माइनस एक्स is equal to कितना हो जाएगा, आठ हज़ार नौ सौ साठ गुणे सौ अपॉन कितना हो जाएगा दोस्तों, ए सौ नहीं और इसमें एक सौ बारह हो जाएगा, अपॉन में कितना, अपॉन में एक सौ बारह हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे क्या होता है कि इसको और इसको काट देते हैं, कितने बार में जाता है, बारह से जाता है आपका अस्सी बार में बारह से जाएगा तो हो जाएगा सौ minus x is equal to कितना, सौ minus x is equal to अस्सी और एक्स इज इक्वल टू सौ माइनस अस्सी यानी कि एक्स इज इक्वल टू बीस परसेंट। और यहाँ पे दोस्तों अस्सी माइनस सौ होगा यानी कि बीस percent discount. X is equal to कितना होगा, अस्सी माइनस सौ यानी कि माइनस बीस, माइनस यहाँ पे साइन कर रहा है, माइनस यहाँ पे शो कर रहा है कि जो है एक्स क्या है, डिस्काउंट है, क्या है, डिस्काउंट है। और यही हमारा राइट आंसर है बीस परसेंट जो कि राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं seven number question, next question है, सेवन नंबर क्वेश्चन है हृदय घा हृदय घात एक कारण है। सेवन नंबर क्वेश्चन क्या है, हृदय घात का एक कारण क्या है दोस्तों।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हृदय में रक्त आपूर्ति की कमी। हृदय में रक्त आपूर्ति की कमी से हृदय में जो हृदयघात का कारण होता है और इसके चलते दोस्तों क्या होता है कि हार्ट अटैक के दौरान जब हार्ट अटैक आता है तो जो रक्त वाहिका है जहाँ से रक्त प्रवाह होता है वहाँ पे थक्का जम जाता है और खून को जो हार्ट में मांसपेशियों से पहुँचने, मांसपेशियों तक पहुँचने में उसको रोक देता है। और जब वहाँ पर खून ही न, नहीं पहुँचेगा तो ऐसे में मांसपेशी क्या होती है कि मांसपेशी धीरे धीरे मर जाती है और नष्ट हो जाती है। हृदय रोग जो है उसका मुख्य कारण की अगर बात करें कि हृदय रोग क्यों होता है तो धूम्रपान करने से या अत्यधिक वसा या चिकनाई युक्त भोजन करने से होता है। चलिए देखते हैं एट नंबर क्वेश्चन। दोस्तों वीडियो का थोड़ा सा लंबा होगा, उससे आप लोग घबराइएगा मत। वीडियो लंबा होगा तो क्या हुआ, आप लोगों को अच्छा से अच्छा कंटेंट देने की मैं कोशिश करूंगा। एक चीज़ में सारा जो भी है सारा डिटेल बताने की कोशिश करूंगा। ऐसा कोशिश करूंगा कि एक क्वेश्चन में कम से कम पाँच या छः क्वेश्चन आप लोगों का पूरा हो, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण भी हो। अगला क्वेश्चन है, वह कौन सा ग्रह है जो सूर्य की एक परिक्रमा पूरा करने में अट्ठासी दिन लेता है, जो कि क्वेश्चन ऑफ the day है। क्वेश्चन ऑफ the day कल का था कि अट्ठासी दिन सूर्य की परिक्रमा करने में कौन सा ग्रह है जो अट्ठासी दिन लगाता है। ऑप्शन है मंगल, बृहस्पति, शनि, बुध। तो इस ग्रह जो है अपने एक्सिस पर एक चक्कर लगाने में कितना समय लेता है? साठ दिन लगता है बुध ग्रह को अपने एक्सिस पर, अपने धुरी पर एक चक्कर लगाने में। और जो बुध ग्रह का अगर हम लोग टेम्परेचर की बात करें तो बुध ग्रह का टेम्परेचर जो है आ, उसमें उतार चढ़ाव हमेशा होता रहता है। चलिए देखते हैं nine number question. Nine number question दोस्तों है, नाइन नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें, निम्न में से कौन सा खाद्य पदार्थ नहीं है? आप लोगों को बताना है। ऑप्शन दिया हुआ है नीचे, इनमें से कौन सा जो खाद्य पदार्थ नहीं है आप लोगों को बताना है। ऑप्शन है गेहूं, जूट, बाजरा और मकई। गेहूं, जूट, बाजरा और मकई। तो आप लोगों को पता है कि गेहूं क्या है, गेहूं भी खाया जाता है, गेहूं एक खाद्य पदार्थ है। अगर बात करें बाजरा की तो बाजरा भी एक खाद्य पदार्थ है। अगर बात करें मक्की की तो मकई भी एक खाद्य पदार्थ है। लेकिन जूट दोस्तों खाद्य पदार्थ नहीं है। जूट क्या है? जूट एक रेशेदार पौधा होता है। जूट रेशेदार पौधा होता है और इसे खाया नहीं जाता है, यानी कि जूट जो है हमारा थर्ड नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। और अगर बात करें इसके बारे में, जूट के बारे में, तो जूट जो है इससे काफ़ी चीज़ें बनाने में मदद मिलती है। जैसे कि आप लोग रस्सियाँ बनाने में या कपड़े बनाने में, कागज़ बनाने में काम में आता है जूट, काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है दोस्तों।
कंपनियों में इसको, इसका काफ़ी उपयोग में इसको लिया जाता है। और जूट की खेती नकदी खेती कहलाती है। जूट की खेती कैसी होती है? नकदी खेती खेती कहलाती है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, दस नंबर क्वेश्चन। यदि किसी आयत की लंबाई 20 परसेंट बढ़ाई जाए तथा इसकी चौड़ाई 20 परसेंट घटाई जाए तो आयत का क्षेत्रफल में क्या परिवर्तन होगा? बोल रहा है दोस्तों, क्वेश्चन सिंपल है कि यदि आयत है एक, क्या है, एक आयत है और उसकी लंबाई को हम लोग 20 परसेंट बढ़ा रहे हैं और चौड़ाई को 20 परसेंट घटा दे रहे हैं, तो उसके पूरे एरिया पर बोल रहा है, पूरे एरिया पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करते हैं। दो तरीकों से इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, दो तरीकों से सॉल्व करने वाले हैं। पहला तरीका तो ये है कि जब भी ऐसे क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में देखने को मिले, जब भी ऐसा क्वेश्चन देखने को मिले तो आप लोग क्या कीजिएगा कि एक फॉर्मूला होता है A plus minus B plus minus A plus minus B upon में ए इंटू बी होता है, यहाँ पे अपॉन में कितना होता है, हंड्रेड होता है। दोस्तों यहाँ पे, यहाँ पे भी प्लस माइनस लगा लीजिएगा। इसको कैसे फॉर्मूला पे पुट करते हैं देखिए, आ, बता रहा है क्वेश्चन में कि 20 परसेंट लंबाई बढ़ाई जा रही है, 20 परसेंट बढ़ाई जा रही है यानी कि प्लस बीस हो गया, और उसके बाद में फिर 20 परसेंट घटाई जा रही है यानी कि माइनस बीस हो गया। यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे माइनस है, और आप लोगों को पता है कि प्लस और माइनस मिलकर क्या होता है, माइनस होता है। तो यहाँ पे भी माइनस हो जाएगा और 20 गुणे 20 अपॉन कितना हो जाएगा, 100 हो जाएगा। इसको सॉल्व कर देते हैं, ये और ये कट गया दोनों, और एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो कट गया, यानी कि माइनस चार। माइनस यहाँ पे साइन जो है वो बता रहा है कि घट रहा है या बढ़ रहा है। तो अगर प्लस साइन आता है तो बढ़ेगा और अगर माइनस साइन आता है तो घटेगा। तो यहाँ पे माइनस साइन आया हुआ है यानी कि आयत का क्षेत्रफल क्या होगा, चार परसेंट से घट जाएगा आयत का क्षेत्रफल। चलिए देखते हैं सेकेंड नंबर को जो भी इजी उस तरीके से आप लोग बना लीजिएगा। सेकंड नंबर इसलिए बना बता रहा हूँ आप लोगों को कि अभी तो दो परसेंटेज दिया हुआ है कि बीस परसेंट बढ़ रहा है और बीस परसेंट घट रहा है, तो आप लोग बता दे रहे हैं, फॉर्मूला लगा दे रहे हैं। लेकिन अगर आप लोगों से क्वेश्चन में तीन परसेंटेज पूछ लिया जाए कि एक और परसेंटेज बीस परसेंट इसमें दे दिया जाए तो फिर फॉर्मूला काम नहीं करेगा। जो मैं अभी बता रहा हूँ वही काम करेगा। और मैं अपनी तरफ से आप लोगों को ये सुझाव दूंगा कि जो अभी सेकंड नंबर जो मेथड है बता रहा हूँ वही आप लोग एग्जाम में यूज कीजिएगा, काफ़ी अच्छा मेथड है। चलिए देखते हैं कैसे इसको सॉल्व करते हैं सेकेंड मेथड से। दोस्तों क्या हो रहा है, 20 परसेंट बढ़ रहा है। 20 परसेंट का मतलब होता है 20 अपॉन सौ, यानी कि इसको काट देते हैं वन बाई फाइव। तो दोस्तों पहले क्या था, पाँच था, बढ़ के कितना हो गया, छः हो गया।
पहले कितना था, पाँच था, बढ़ के हो गया छः। उसी तरह से यहाँ पर अगर बात करें बीस परसेंट फिर दूसरी बार में घट रहा है, यानी कि बीस अपॉन सौ काट देते हैं वन अपॉन फाइव, यानी कि पहले पाँच था तो अब क्या हो रहा है, घट रहा है, यानी कि चार हो जाएगा। इसको क्या करते हैं दोस्तों, इसको हम लोग हमेशा मल्टीप्लाई करते हैं, यानी कि पच्चीस हो गया और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फोर हो गया। यानी कि पहले पच्चीस रुपये की कोई चीज़ थी और चौबीस रुपये में उसको बेचा जा रहा है, यानी कि पहले उसकी, उसका क्षेत्रफल कितना था, पच्चीस था, और अब उसका क्षेत्रफल कितना हो गया, एक चौबीस हो गया। यानी कि यहाँ पे आप लोगों को पता चल रहा है कि एक रुपये, एक मतलब कि क्षेत्रफल उसका जो है एक एरिया कम हो रहा है। तो परसेंटेज में बताना है कि परसेंटेज में कितना कम हो रहा है, तो परसेंटेज में बताना है तो परसेंटेज में आप लोगों को पता है एक अपॉन ट्वेंटी फाइव इंटू कितना हो जाएगा हंड्रेड, इसको काट देते हैं तो आ जाएगा चार परसेंट, यानी कि चार परसेंट उसका एरिया जो है वो कम हो रहा है। और कम इस इसलिए हो रहा है, पता चल रहा है कि यहाँ पे पहले पच्चीस और अब चौबीस। अगर दोस्तों पहले छब्बीस होता और उसके बाद में यहाँ पे सत्ताईस होता तो कितना होता, बढ़ जाता, एक बढ़ जाता, यानी कि जो है परसेंटेज बढ़ने में जो है ऑप्शन में जो बढ़ेगा वही ऑप्शन में सही होगा। लेकिन यहाँ पे एक माइनस हो रहा है तो चार परसेंट जो घट जाएगा वही ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। यानी कि जो ऑप्शन देखते हैं ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर इसमें चार परसेंट घटने वाला है, सेकंड नंबर ऑप्शन जो कि चार परसेंट घट रहा है, सेकंड नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। दोस्तों मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि सेकेंड मेथड से ही आप लोग इस क्वेश्चन को बनाइएगा, क्योंकि अगर आप लोगों को इसमें तीन या चार वैल्यू दे दिया जाएगा तो आप लोग कंफ्यूज हो जाइएगा। अभी मैं इसको बता रहा हूँ, आप लोगों को समझा रहा हूँ, इसीलिए थोड़ा सा देर लग रही है, लेकिन जब मैं इसको बनाऊंगा तो डायरेक्ट बीस परसेंट का मतलब होता है वन बाई फाइव, तो फाइव सिक्स करूंगा यहाँ पे और फाइव फोर करूंगा पच्चीस और चौबीस करूंगा और एक माइनस करके और इसको डायरेक्ट काट के बना दूंगा। तो दोस्तों काफ़ी इजी है, काफ़ी अच्छा तरीका है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कितने प्रमुख बंदरगाह हैं? भारत में कितने प्रमुख बंदरगाह है आप लोगों को बताना है, सोलह, चौदह, बारह और तेरह। इनमें से ऑप्शन में से एक बताना है कि भारत में कौन-कौन से प्रमुख बंदरगाह हैं। और दोस्तों कॉपी और पेन लेके आप लोग बैठे होंगे मैं आशा करता हूं, क्योंकि जब भी मेरी क्लास होती है तो आप लोग कॉपी और पेन लेके बैठ जाया कीजिए, क्योंकि मैं जो भी नोट करवाता हूं उसमें लिखते चलिएगा। इसमें हम लोग बंदरगाह के बारे में देखेंगे और मैं सारे बंदरगाहों का नाम आप लोगों को लिखवा दूंगा। तो देखिए इसमें इसका राइट आंसर हो जाएगा कि भारत में तेरह बंदरगाह टोटल अब तक हैं और तेरह बड़े बंदरगाह की बात करें और अगर छोटे बंदरगाह की बात करें तो लगभग दो सौ छोटे बंदरगाह आ जाते हैं। और दोस्तों बड़ा जो बंदरगाह होता है वो केंद्र सरकार की देखरेख में होता है और जो छोटा बंदरगाह होता है वह राज्य सरकार की देखरेख में होता है। उसके बाद में इसमें अगर बंदरगाह की बात करें कौन-कौन से बंदरगाह आते हैं तो नोट कर लीजिएगा, नोट करवा रहा हूँ। मुंबई है, पारादीप है, चेन्नई है, विशाखापट्टनम, कांडला, मुर्मू गांव, जवाहर लाल नेहरू जो बंदरगाह है, और एक बंदरगाह है कोची, और एन्नौर हो गया, हल्दिया, न्यू तीती, न्यू तूतीकोरन और मैंगलोर पोर्ट ब्लेयर होता है एक, जो कि तेरह प्रमुख ये सब बंदरगाहें हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों बोल रहा है कि प्रश्न चिन्ह के जगह पर क्या आना चाहिए, यानी कि व्हाट की जगह पर क्या आना चाहिए। तो मैं जो फर्स्ट नंबर जो क्वेश्चन बताया था आप लोगों को, कौन सा method, single digit method. Single digit method का उपयोग करेंगे। यहाँ यहाँ पर भी हम लोग सिंगल डिजिट मेथड का उपयोग करने वाले हैं और देखते हैं सिंगल डिजिट मेथड से ये क्वेश्चन जो है बन पाता है कि नहीं बन पाता है। चलिए दोस्तों इसको सॉल्व करते हैं सिंगल डिजिट मेथड से। यहाँ पे दिया हुआ है, पहले इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन को जब मैं आप लोगों को क्या बताया था कि हम लोग जानते हैं कि नौ अगर आएगा तो निगलेक्ट कर देना है, अगर पॉइंट आएगा तो निगलेक्ट कर देना है, अगर परसेंटेज आएगा तो भी क्या करना है, निगलेक्ट कर देना है। तो चलिए देखते हैं, इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। यहाँ पे अगर हम लोग इसको प्लस करते हैं तो सात दो नौ यहाँ पे हो गया, तो इसको हम लोग सिंपल क्या करेंगे, नौ को जीरो मानेंगे, यानी कि निगलेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे तीन एक चार बच गया तो चार यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद में प्लस का साइन है तो प्लस लिखेंगे, और आठ और एक नौ, नौ हो गया निगलेक्ट, और बचा कितना एक। उसके बाद में फिर आ जाता है चार चार आठ, यानी कि इसको जब हम लोग ऐड करेंगे तो चार और एक पाँच, पाँच और आठ कितना, पाँच और आठ होता है तेरह, यानी कि तीन और एक कितना हो जाएगा, तीन और एक चार हो जाएगा दोस्तों। अब देखते हैं ऑप्शन में कि ऑप्शन हमारा कौन सा फॉलो कर रहा है। हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए चार। चार कौन सा ऑप्शन फॉलो कर रहा है, यानी कि हम लोग को ऑप्शन को सिंगल डिजिट बनाने पे उसमें चार आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखिए दोस्तों बनाते हैं इसको single digit option. First number पहले लेते हैं। फर्स्ट नंबर क्या बोल रहा है, पाँच और तीन आठ, आठ और दो दस, दस और चार चौदह, दस और चार कितना हुआ चौदह, चौदह को सिंगल डिजिट में बनाएंगे तो कितना आएगा, पाँच आएगा। हम लोगों को कितना चाहिए, चार चाहिए, यानी कि फर्स्ट नंबर जो ऑप्शन है नहीं होगा। सेकंड नंबर ऑप्शन की अगर बात करें, छः दो आठ, आठ दो दस, दस चार चौदह, ये भी आ रहा है चौदह, यानी कि ये भी हो गया कितना, पाँच हो गया, यानी कि ये भी नहीं होगा। थर्ड नंबर ऑप्शन की अगर बात करें, चार दो छः, छः और चार दस, दो बारह आ रहा है, यानी कि ये हो गया थ्री, यानी कि ये भी नहीं होगा, थ्री थर्ड नंबर ऑप्शन भी गलत है। फोर्थ नंबर ऑप्शन अगर की बात करें फोर्थ नंबर ऑप्शन की, तो पाँच दो सात, सात दो नौ, नौ तो ऐसे ही निगलेक्ट हो गया, बचा कितना, चार बचा, यानी कि हम लोगों को कितना चाहिए, चार चाहिए। तो जो फोर्थ नंबर ऑप्शन है राइट हो जाएगा, fourth number option is the right answer. तो दोस्तों कैसा लगा आप लोगों को ट्रिक, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि सिंगल डिजिट मेथड वाला ट्रिक कैसा लगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तेरह नंबर क्वेश्चन, निम्न में से बांग्लादेश की मुद्रा कौन सी है? बांग्लादेश की मुद्रा आप लोगों को बतानी है, बांग्लादेश की मुद्रा कौन सी है। काफ़ी इजी क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है और काफ़ी इजी भी है। बांग्लादेश की मुद्रा आप लोगों को पता है, टका इसकी मुद्रा हो जाती है। और बांग्लादेश की राजधानी और सबसे बड़ा नगर ढाका, बांग्लादेश की अगर राजधानी की बात करें तो क्या होता है, ढाका होता है। कंफ्यूज मत होइएगा दोस्तों, यहाँ पे जो टका है ये है बांग्लादेश की मुद्रा और जो ढाका है वो है बांग्लादेश की राजधानी। और जो बांग्लादेश की यहाँ पर भाषा बोली जाती है, भाषा को हम लोग क्या बोलते हैं, बांग्ला भाषा बोली जाती है। और बांग्लादेश गणतंत्र दक्षिण जम्बू द्वीप का एक राष्ट्र है और दक्षिण में बंगाल की खाड़ी पड़ता है, बांग्लादेश की दक्षिण में बंगाल की खाड़ी आ जाता है। और अगर बात करें कि बांग्लादेश की सीमा किस किस राज्य से, किस किस देशों से मिलती है, तो उत्तर पूर्व और जो पश्चिम की सीमाएं हैं बांग्लादेश की, कौन सी दोस्तों नोट करते चलिएगा, एक एक बात जो है इम्पोर्टेंट है। जो उत्तर है और पूर्व है यानी कि ईस्ट है, और जो वेस्ट सीमाएं हैं वो भारत से जुड़ी हुई हैं, तीन तरफ से भारत से जुड़ी हुई है। और दो दक्षिण पूर्व यानी कि नॉर्थ साउथ ईस्ट जो आता है वो जो साउथ ईस्ट का इसका है वो म्यांमार से जुड़ा हुआ है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। चलिए दे-, देखते हैं अगला क्वेश्चन जो कि है फोर्थ न-, चौदह नंबर क्वेश्चन। चौदह नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है? चौदह नंबर क्वेश्चन दोस्तों बोल रहा है मोमबत्ती का दहन एक है डैश प्रक्रिया है। मोमबत्ती का दहन यहाँ पर बताना है आप लोगों को कि मोमबत्ती का दहन कौन सी अभिक्रिया है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया है, भौतिक परिवर्तन है या ऊष्माशोषी परिवर्तन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड नंबर ऑप्शन, जो कि मोमबत्ती का दहन एक रासायनिक अभिक्रिया है। रासायनिक अभिक्रिया बोले या फिर रासायनिक परिवर्तन भी हम लोग इसको बोल सकते हैं। अगर बात करें इसके बारे में तो रासायनिक प्रक्रिया क्या होती है कि इसमें जो पदार्थ होते हैं एक से एक या जो अधिक एक या एक से अधिक जो पदार्थ होते हैं आपस में क्रिया करते हैं और परिवर्तित हो जाते हैं। दोस्तों मोमबत्ती का दहन की अगर बात करें तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया हो जाती है। मोमबत्ती की दहन ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। दो बातें हैं, मोमबत्ती का जलना और मोमबत्ती का दहन। पे मोमबत्ती के दहन के बारे में बोला गया है तो मोमबत्ती का दहन एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया राइट आंसर हो जाएगा। और अगर बात करें कि मोमबत्ती के जलने की बात किया जाए, मोमबत्ती का जलना कौन सी अभिक्रिया है, तो ऑप्शन नंबर जो थर्ड है प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया मोमबत्ती के जलने की अभिक्रिया को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन पंद्रह नंबर क्वेश्चन है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन दोस्तों, किसी निश्चित विधि में निम्न में से दिए गए चार में से तीन समान है और इसलिए एक समूह बनाते हैं, निम्न चारों में से उस समूह से असंबंधित कौन सा है? यानी कि सिंपल क्वेश्चन ये बोल रहा है कि इसमें से भिन्न को आप लोगों को छांटना है। ऑप्शन दिया हुआ है पानी, पेट्रोल, शक्कर और रस। इसमें से आप लोग को बताना है कि कौन सा भिन्न है। तो दोस्तों आप लोगों को पता है कि पानी जो है एक लिक्विड है, पेट्रोल है एक लिक्विड है। अगर बात करें शक्कर की तो शक्कर एक लिक्विड नहीं है दोस्तों, शक्कर लिक्विड नहीं है, शक्कर क्या है, शक्कर ठोस पदार्थ है। और रस की बात करें तो रस भी एक लिक्विड ही हो जाता है, यानी कि जो शक्कर है सेकंड नंबर ऑप्शन शक्कर राइट आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें तो छत्तीस, चौंतीस, तीस, अट्ठाईस और चौबीस वाट की जगह पर क्या आएगा बोल रहा है, श्रृंखला को देखकर अगली संख्या ज्ञात करना है। जो सीरीज दिया हुआ है छत्तीस, चौंतीस, तीस, अट्ठाईस, चौबीस, इसमें आगे क्या आएगा वाट की जगह पर, इसमें श्रृंखला को देखकर ये पता करना है कि आगे क्या आएगा। तो देखते हैं कैसे श्रृंखला बढ़ रहा है। पहले ऑप्शन देख लेते हैं, छब्बीस, बाईस, बीस और तेईस इसका ऑप्शन दिया हुआ है। देखते हैं कि श्रृंखला को कैसे आगे बढ़ाया जा रहा है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, बात हो रहा है छत्तीस की और उसके बाद में क्या आया है, छत्तीस के बाद में चौंतीस आया है, यानी कि छत्तीस में अगर हम लोग दो माइनस करेंगे तो कितना आएगा, थर्टी फोर, यानी कि चौंतीस आएगा। उसी तरह से अगर चौंतीस में हम लोग चार माइनस करते हैं तो कितना आता है, तीस आता है। उसी तरह से दोस्तों अगर बात करें कि अगर हम लोग तीस में दो माइनस करेंगे तो अट्ठाईस आएगा और अट्ठाईस में अगर हम लोग चार माइनस करें तो कितना आएगा, बाईस आएगा। तो अट्ठाईस में चार माइनस करने पे कितना आता है, बाईस आता है। तो जो यहाँ पे हम लोग बाईस आ गया। और उसके बाद में क्या होता है कि बाईस में अगर हम लोग दो माइनस करेंगे, सॉरी दोस्तों अट्ठाईस में अगर चार माइनस करेंगे तो चौबीस आएगा और अगर चौबीस में दो माइनस करेंगे तो कितना आएगा, बाईस आएगा। यानी कि जो श्रृंखला है इसमें देखिए यहाँ पे कैसे बढ़ रहा है श्रृंखला, यहाँ पे हो रहा है दो फिर चार फिर दो फिर चार, उसके बाद में फिर यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, दो से इसको माइनस कर देंगे। तो जो सत्रह नंबर क्वेश्चन बोल रहा है, निसर्ग संरक्षण प्रतिष्ठान किस राज्य में स्थित है, कर्नाटक, सिक्किम, उड़ीसा और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कर्नाटक में स्थित है। जो फर्स्ट नंबर ऑप्शन है Karnataka is the right answer, Karnataka right हो जाएगा।
और दोस्तों अगर बात करें निसर्ग संरक्षण प्रतिष्ठान क्या है, तो यह एक गैर सरकारी वन्य जीव संरक्षण अनुसंधान संगठन है जो कर्नाटक राज्य के मैसूर में स्थित है। कहाँ पर है? कर्नाटक राज्य के मैसूर में स्थित है। और भारत में वन्य जीव संरक्षण के लिए विज्ञान को बढ़ावा देती है दोस्तों। और इसमें अगर बात करें इसकी तो उन्नीस सौ छियानवे यानी 1996 में इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था। काफ़ी डेट इंपॉर्टेंट है, डेट को ध्यान में रखिएगा दोस्तों। जो भी डेट होता है, डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो डेट को आप लोग ध्यान में रखते हुए चलिएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन, बिंबिसार कहाँ का शासक था? बिंबिसार कहाँ का शासक था? दोस्तों दो बातें आती हैं, पहला होता है बिंदुसार, पहला आता है बिंदुसार और दूसरा आता है बिंबिसार। तो यहाँ पे दोस्तों दिया गया है बिंबिसार दिया हुआ है। बिंबिसार कहाँ का शासक था आप लोगों को बताना है। अवध का शासन था या गंधार का था, कंबोज का था या मगध का था? तो इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा फोर्थ नंबर जो ऑप्शन है, फोर्थ नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि कहाँ का शासक था? मगध का शासक था। फोर्थ नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। बिंबिसार के बारे में अगर हम लोग कुछ बातें करें तो यहाँ पे देखने को मिलती है कि बिंबिसार बहुत ही सफल राजा रह चुका है और बहुत ही ये कूटनीतिज्ञ और दूरदर्शी भी था। हर्यक वंश की स्थापना इसी ने की थी। हर्यक वंश की स्थापना बिंबिसार के द्वारा ही किया गया था। और, और दोस्तों उसके बाद में जो बिंबिसार को मगध साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है। राजगीर को अपना राजधानी बनाया, राजगीर को अपना राजधानी बनाता है और उसको जो उसका विवाह होता है, विवाह उसका कहाँ होता है? जो लिच्छवी की जो गणराज्य, लिच्छवी गणराज्य की शासक चेतक की पुत्री चेलना से उनकी विवाह होती है। और दूसरा प्रमुख वैवाहिक संबंध कौशल राजा प्रसेनजीत की बहन महाकौशला के साथ विवाह कर उन्होंने बनाया और काफ़ी इम्पोर्टेंट है, उन्होंने दो शादियां की थी। भारत इतिहास में, भारत के जो इतिहास है उसमें बिंबिसार का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल देखने को मिलता है। चलिए देखते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत के रचयिता कौन थे? महाभारत के रचयिता के बारे में बोल रहा है, महाभारत के रचयिता कौन थे? तुलसीदास, कालिदास, महर्षि वेदव्यास या फिर वाल्मीकि। ऑप्शन में आप लोगों को बताना है कि ऑप्शन कौन सा राइट है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महर्षि वेदव्यास। सेकेंड नंबर जो ऑप्शन है महर्षि वेदव्यास राइट आंसर हो जाएगा। अब उसके बाद में अगर बात करते हैं वेद व्यास की, तो जो कृष्ण द्वैपायन, द्वैपायन वेद व्यास इनका पूरा नाम है। क्या है पूरा नाम इनका? अगर बात करें वेद व्यास की, तो इनकी पूरा नाम की अगर बात करें तो कृष्ण देव द्वैपायन वेद व्यास इनका पूरा नाम है। और महाभारत के रचयिता ही नहीं, उनको अनेक घटनाओं के रूप में वहाँ पे महाभारत के साक्षी भी रह चुके हैं। और महाभारत लिखने में, इनको रचने में कितना समय लगा, तो पूरा तीन वर्ष लग गए थे महाभारत को लिखने में। अगला क्वेश्चन है बीस नंबर क्वेश्चन, काफ़ी इंपॉर्टेंट बीस नंबर क्वेश्चन रीजनिंग से है। अगर प्लस का अर्थ है माइनस, माइनस का अर्थ है गुणा, गुणा का अर्थ है भाग और भाग का अर्थ है प्लस, तो nine minus seven plus eighty five into seventeen divided by पंद्रह का मूल्य कितना होगा। यानी कि इसका वैल्यू बताना है दोस्तों कि अगर क्वेश्चन में पूछ रहा है कि अगर हम लोग प्लस को माइनस लिखते हैं, यानी कि नाइन, यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, नाइन माइनस सेवन, तो माइनस को हम लोग क्या लिखते रहे हैं, माइनस का अर्थ गुणा है और सेवन हो गया। उसके बाद में दोस्तों प्लस का अर्थ पूछा है कि प्लस का अर्थ यहाँ पे, तो प्लस की जगह पे प्लस का अर्थ क्या है, माइनस है, यानी कि माइनस एट्टी फाइव लिख देंगे। उसके बाद में यहाँ पे गुणा का मतलब बोला गया है भाग, गुणा का मतलब बोला गया है भाग, यानी कि भाग देकर सत्रह लिख देंगे। और भाग का अर्थ बोला गया है यहाँ पे प्लस बोला गया है, भाग का अर्थ प्लस बोला गया है तो प्लस पंद्रह। बस इसको क्या करते हैं, सॉल्व कर देते हैं। सॉल्व कैसे करते हैं, नौ गुणे सात हो गया माइनस, इसको पहले भाग देंगे, पाँच से जाएगा और प्लस में पंद्रह, यानी कि ये हो गया सिक्सटी थ्री माइनस पाँच प्लस कितना पंद्रह। तो दोस्तों यहाँ पे ये है प्लस और ये है प्लस, इसको जोड़ देते हैं पाँच तीन आठ और छः एक सात, यानी कि seventy eight minus five is equal to कितना हो गया seventy three. Seventy three is the right answer, जो कि ऑप्शन नंबर सेवेंटी थ्री है। कौन सा ऑप्शन है, first number option seventy three है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, बारह पुरुष अठारह महिलाएं एक कार्य को चौदह दिन में समाप्त कर सकते हैं। बारह पुरुष हैं, अठारह महिलाएं हैं, किसी कार्य को कर रही हैं और कितने दिन में समाप्त कर रही हैं, चौदह दिन लग रहा है समाप्त करने में। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, बारह महिलाएं या अठारह पुरुष, बारह पुरुष या अठारह महिलाएं बोला गया है यहाँ पे, और नहीं बोला गया है। तो क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि आठ पुरुष और सोलह महिलाएं उसी कार्य को कितने समय में पूरा करेंगी। तो ध्यान दीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे दीजिए ध्यान और देखिए कि कैसे बनता है। दोस्तों यहाँ बोला गया है बारह महिलाएं हैं या अठारह पुरुष, अठारह, बारह पुरुष हैं या बारह महिलाएं हैं। तो या का जब भी साइन क्वेश्चन में आएगा तो हम लोग क्या करेंगे, उसको बराबर कर देंगे, काट देते हैं छः से तीन बार में और ये छः से दो बार में। तो मैन और वोमेन का जो रेशियो है कितना हो जाएगा, थ्री अपॉन टू, यानी कि वन पॉइंट फाइव। एक मैन बराबर वन पॉइंट फाइव वोमेन हो जाएगा। उसके बाद में दोस्तों चलते हैं आगे, आगे देखते हैं कि यहाँ पे हो गया कि एक मैन बराबर वन पॉइंट फाइव वोमेन, यानी कि जितना एक व्यक्ति कार्य करता है उतना डेढ़ वोमेन मिलकर कार्य करती हैं। उसके बाद में मैं आपको एक फार्मूला बताया हूँ, M one D one is equal to M two D two एक फार्मूला होता है। इस फार्मूले पे आप लोगों को वैल्यू पुट कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों अट्ठारह जो है वोमेन है, अट्ठारह, अट्ठारह पुरुष हैं और कितना चौदह दिन में पूरा काम ख़त्म हो रहा है। तो इसमें बताना है, टोटल क्वेश्चन में पूछा गया है कि आठ पुरुष जो हैं, आठ पुरुष हैं, कित, आठ पुरुष हैं तो कितने महिलाओं के बराबर है, वन पॉइंट फाइव। और फिर उसके बाद में पूछा गया है सोलह महिलाएं हैं तो कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे, यानी कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगी, डी टू यहाँ पे हम लोग मान लेंगे। इसको सॉल्व कर देंगे। सॉल्व करने के बाद में यहाँ पे आएगा अट्ठारह गुणे चौदह इज इक्वल टू यहाँ पे हो जाएगा नौ, अट्ठारह नौ और प्लस में कितना सोलह, सोलह नौ और गुणे डी टू हो जाएगा। सोलह नौ कितना होता है दोस्तों, सॉरी दोस्तों यहाँ पे अट्ठारह, अट्ठारह नहीं, यहाँ पे आठ है, तो ये हो जाएगा पंद्रह और आठ, पंद्रह आठ बीस से यानी कि कितना एक सौ बीस, यानी कि बारह, मतलब बारह हो जाएगा। इसको प्लस कर देते हैं, अट्ठारह गुणे चौदह इज इक्वल टू छः दो आठ और दो अट्ठाईस इंटू डी टू। काटा पीटी कर देते हैं। काटा पीटी करने पे ये चौदह से दो बार में कट गया और ये दो से नाइन बार में कट गया, यानी कि डी टू बराबर कितना आया नौ दिन। एक रिफ्रिजरेटर में ठंडक किससे उत्पन्न होती है? एक रिफ्रिजरेटर में बताना है कि ठंडक किससे उत्पन्न होती है। ऑप्शन है आपका वाष्पशील द्रव के भाप बनने से, फ्रीजर में जमा बर्फ से, संपीड़ित गैस के आकस्मिक फैलाव से या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर दोस्तों बताइए। राइट आंसर इसका हो जाएगा थर्ड नंबर ऑप्शन, संपीड़ित गैस के आकस्मिक फैलाव से एक रेफ्रिजरेटर में ठंडक उत्पन्न होती है, जो कि सब्जी तथा अन्य खाद्य पदार्थ जो होते हैं उनको ठंडा बनाए रखने में मदद करती है, जिससे कि वो जल्दी ख़राब न हो। और अगर बात करें कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज जो कि एग्जाम में एक क्वेश्चन काफ़ी पूछता है दोस्तों कि फ्रिज में कौन सी गैस होती है, फ्रिज में कौन सी गैस होती है, तो फ्रिज यानी कि रेफ्रिजरेटर में कौन सी गैस भरी होती है, उसमें अमोनिया गैस होती है। ध्यान रखिएगा अमोनिया गैस होती है। बढ़ते हैं ट्वेंटी थर्ड नंबर क्वेश्चन की तरफ। वानखेड़े स्टेडियम मैदान, वानखेड़े खेल का मैदान कहाँ स्थित है? वानखेड़े स्टेडियम कहाँ स्थित है बताना है आप लोगों को। ऑप्शन है चंडीगढ़, चेन्नई, बेंगलुरु या फिर महाराष्ट्र। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Mumbai. Mumbai is the right answer. Wankhede stadium जो कि मुंबई में स्थित है और इसकी अगर हम लोग बात करें मुंबई में तो महाराष्ट्र में मुंबई जो पड़ता है, महाराष्ट्र राज्य की राजधानी है मुंबई और क्रिकेट का ग्राउंड है दोस्तों। किसका ग्राउंड है? वानखेड़े स्टेडियम क्रिकेट का ग्राउंड है और इसकी स्थापना 1974 में की गई थी। इसकी स्थापना कब की गई थी? 1974 में की गई थी और सबसे पहले यहाँ पे एक टेस्ट मैच खेला गया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले यहाँ पे एक टेस्ट मैच खेला गया था इंडिया और वेस्ट इंडीज़ के बीच में। इंडिया और वेस्ट इंडीज़ के बीच में खेला गया था। कब? 1975 ईस्वी में खेला गया था। और उसके बाद में पहला एक दिवसीय अगर क्रिकेट मैच की बात किया जाए तो भारत और श्रीलंका के बीच में, इंडिया और श्रीलंका के बीच में कब खेला गया था? उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में एक दिवसीय मैच खेला गया था। चलिए दे, देखते हैं अगला question, next question, twenty fourth number question. Twenty four number question ये है, यदि 20 वस्तुओं को 160 में बेचने पर एक व्यक्ति को 20 परसेंट की हानि होती है। 20 वस्तु है, उसे 160 रुपये में बेच रहा है तो कोई व्यक्ति है जिसको 20 परसेंट की हानि हो रही है। यदि 20 परसेंट लाभ प्राप्त करना चाहे तो 240 रुपया में कितनी वस्तुएँ बेचेगा? 20 परसेंट लाभ की बात कर रहा है दोस्तों कि 20 परसेंट अगर लाभ प्राप्त करना चाहे तो 240 रुपया में कितनी वस्तुएँ बेचेगा। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, एक वस्तु का अगर विक्रय मूल्य की बात करें तो 160 अपॉन कितना हो जाएगा? 20 हो जाएगा, यानी कि 8 रुपया एक वस्तु का विक्रय मूल्य है। एक वस्तु का विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा? 8 रुपया एक वस्तु का विक्रय मूल्य हो गया। उसके बाद में अगर 20 परसेंट हानि पर बेच रहा है तो 20 परसेंट हानि पर उसका क्रय मूल्य कितना होगा? 20 परसेंट हानि पर क्रय मूल्य, 20 परसेंट हानि का मतलब यहाँ पे 80 आ जाएगा। इसको काट देते हैं 10 से और इसको काट देते हैं 10 रुपया 20 परसेंट हानि पर उसका क्रय मूल्य हो जाएगा। बात कर रहा है क्वेश्चन में 20 परसेंट लाभ पर वस्तु को बेचा जा रहा है, 240 वस्तुएँ 20 परसेंट लाभ पर बेची, दो सौ चालीस रुपये में बेचा जा रहा है। तो 20 परसेंट लाभ का मतलब ये हुआ यहाँ पे कि दस, यहाँ पे 10 रुपया दोस्तों क्रय मूल्य के साथ है, क्रय मूल्य 10 रुपया है, तो अगर विक्रय मूल्य की बात किया जाए तो 20 परसेंट लाभ पे बेचने पर कितना हो जाएगा? विक्रय मूल्य हो जाएगा 12 रुपया विक्रय मूल्य हो जाएगा। और 12 रुपया यहाँ पे विक्रय मूल्य वस्तु का है, तो वस्तु क्या है? 240 रुपया में बेचा गया है, वस्तु 240 रुपये में बेचा गया है और 12 रुपया एक वस्तु का विक्रय मूल्य है। तो वस्तुओं की संख्या बतानी है तो 240 रुपया है और 12 रुपया में बेचा गया है, तो वस्तुओं की संख्या कितनी है? 20 वस्तुएँ बेची गई है, 20 वस्तुएँ यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। या फिर दोस्तों अगर बात करें एक शॉर्ट ट्रिक की, तो शॉर्ट ट्रिक की बात ये है, यहाँ पे देखिए शॉर्ट ट्रिक कैसे होता है मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। काफ़ी सोचने वाली बात है दोस्तों, दिमाग है इसमें, दिमाग थोड़ा सा लगाना है। 20 वस्तु 160 रुपया में बेचने पर 20 परसेंट का क्या हो रहा है? हानि हो रहा है।
यानी कि वस्तु कितनी है, 20 है और 20 परसेंट का हानि हो रहा है। अगर उतना ही लाभ की बात करें क्वेश्चन में, यानी कि 20 परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए 240 में कितनी वस्तुएं बेचेगा, तो दोस्तों 20 वस्तु खरीदा था, यानी कि 20 वस्तुओं को 160 में बेच रहा है। तो जब 240 रुपया में वस्तुओं को बेचना होगा तो वस्तु तो टोटल 20 ही बेचेगा, तभी तो पता चलेगा कि लाभ हो रहा है कि हानि हो रहा है। अगर वस्तु कम बेच देगा तो कैसे पता चलेगा कि लाभ हो रहा है कि हानि हो रहा है। तो 20 यहाँ पे हम लोग डायरेक्ट ऐसे भी देख सकते हैं। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 25 नंबर। 25 नंबर क्वेश्चन है, एक्स वाई तथा जेड ने पाँच रेशियो तीन रेशियो दो के अनुपात में आम खरीदे। एक्स वाई जेड हैं पाँच रेशियो दो रेशियो तीन रेशियो दो के अनुपात में आम खरीद रहे हैं और वाई तथा जेड द्वारा खरीदे गए आमों की कुल संख्या 60 है। यदि बोल रहा है कि वाई तथा जेड के द्वारा कुल आमों की संख्या कितना है, 60 आम खरीदे गए हैं, तो एक्स द्वारा कितने आम खरीदे गए हैं। सॉल्व करते हैं इसको काफ़ी अच्छे तरीके से। यहाँ पे देखिए दोस्तों, एक्स वाई और जेड का रेशियो दे रखा है, five ratio three ratio two दे रखा है। और आप लोगों को पता है कि कोई भी चीज़ अगर रेशियो में रहती है तो उसमें कोई एक चर लगा रहता है, यानी कि एक्स यहाँ पे है, एक्स यहाँ पे है, एक्स यहाँ पे है। क्वेश्चन में ये बोल रहा है वाई और जेड कितने आम खरीदे हैं, टोटल आम खर, टोटल आम 60 खरीदे हैं। तो वाई और जेड कितना आम खरीदे हैं, दोनों मिलके 60 आम खरीदे हैं। यानी कि मतलब ये हो गया कि पाँच एक्स बराबर कितना, साठ हो गया। एक्स बराबर कितना हो जाएगा, पाँच से कट जाएगा बारह बार में, एक्स बराबर हो गया बारह। यानी कि एक्स बराबर दोस्तों यहाँ पे बारह आ रहा है और क्वेश्चन में ये पूछ रहा है एक्स द्वारा खरीदे गए आमों की संख्या बताना है। तो एक्स कितना खर, कितना आम खरीदा था रेशियो में, फाइव एक्स खरीदा था और एक्स का कितना मान है, बारह है। तो एक्स द्वारा खरीदे गए आमों की संख्या साठ हो जाएगा। Sixty is the right answer. Option number जो बी है sixty is the right answer, sixty right answer हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, जो कि हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, आज का question of the day. Next question है, येलो केक क्या है? बताना है आप लोगों को येलो केक के बारे में कि येलो केक क्या है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा येलो केक क्या है, इसके बारे में जो भी आप लोगों को जानकारी है सारी चीज़ें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और दोस्तों में काफ़ी शेयर कीजिए, ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि आज मुझे वन के लाइक ज़रूर चाहिए और वन के व्यू भी मुझे चाहिए। तो दोस्तों में शेयर कर दीजिए इसको। मिलते हैं अगले वीडियो में, जो कि हमारा सिक्सटीन नंबर पार्ट होगा। और तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, धन्यवाद।